रेच से चीनी अलग करना एक बार बादशा अकबर, बीरबल और सभी मंत्रीगन दर्बार में बैठे हुए थे सभा की कार्यवाही चल रही थी एके करके राज्य के लोग अपने समस्याएं लेकर दर्बार में आ रही थे किसी बीच वहाँ एक व्यक्ति दर्बार में पहुचा उसके हाथ में एक मर्तबान था सभी उस मर्तबान की ओर देख रहे थे तभी अकबर ने उस व्यक्ति से पूछा क्या है इस मर्तबान में उसने कहा महराज इसमें चीनी और रेप का मिश्रण है अकबर ने फिर पूछा किसलिए अब दर्बारी ने कहा गल्दी माफ हो महराज लेकिन मैंने बीरबल की बुद्धिमत्ता के कई किस से सुने है मैं उनकी परीक्षा लेना चाहता हूँ मैं यह चाहता हूँ कि बीरबल इस रेत में से बिना पानी का इस्तमाल किये चीनी का एक-एक दाना अलग कर दें अब सभी हैरानी से बीरबल की ओर देखने लगे अ भगबन ने बीरबल की ओर देखा और कहा देख लो बीरबल अब तुम कैसे इस व्यक्ति के सामने अपने बुद्धिमानी का परिचय दोगे बीर्बल ने मुस्कुराते हुए कहा महाराज हो जाएगा यह तो मेरे बाएं हाथ का काम है अब सभी लोग हैरान थे कि बीर्बल ऐसा क्या करेंगे कि रेच से चीनी अलग-अलग हो जाएगी तभी बीर्बल उठे और उस मर्तबान को लेकर महल में मौजूद बगीचे की ओर बढ़ चले उनके पीछे वह व्यक्ति भी था अब बीर्बल बगीचे में एक आम के पेड़ के नीचे पहुँचे अब वह मर्तबान में मौजूद रेच और चीनी के मिश्रन को एक आम के पेड़ के चारो तरफ फैलाने लगे तभी उस व्यक्ति ने पूछा अरे यह क्या कर रहे हो इस पर बीर्बल ने कहा ये आपको कल पता चलेगा इसके बाद दोनों महल में वापस आ गए अब सभी को कल सुभा का इंतिजार था अगली सुभा जब दर्बार लगा तो अकबर और सारे मंत्री एक साथ बगीचे में पहुँचे साथ में बीर्बल और रेट वचीनी का मिश्रन लाने वाला व्यक्ति भी था सभी आम के पेड़ के पास पहुँच गए सभी ने देखा कि अब वहां सिर्फ रेट पड़ी हुई है दरसल रेट में मौजूद चीनी को चीटियों ने निकाल कर अपने बिल में इकठा कर लिया था और बची-खुची चीनी को कुछ चीटियां उठा कर अपने बिल में ले जा रही थी इस पर उस व्यक्ति ने पूछा चीनी कहां गई तो बीरबल ने कहां रेट से चीनी अलग हो गई है सभी जोर-जोर से हंसने लहे बीरबल की यह चतुराई देख अकबर ने उस व्यक्ति से कहां अगर अब तुम्हें चीनी चाहिए तो तुम्हें चीटियों के बिल में घुसना पड़ेगा इस पर सभी ने फिर से ठाहा का लगाया और बीरबल की तारीफ करने लगे कहानी से सीख किसी को नीचा दिखाने का प्रयास आपके लिए हानिकारक हो सकता है